देश भर में गर्मी के मौसम ने दस्तक दे दी है वहीं भारतिय मौसम विज्ञान विभाग ने कहा है कि अगले दो दिनों में जम्मू कश्मीर, लदाग, बिहार और हिमाचल प्रदेश में वेपाईक रूप से हलकी से मध्यम वर्षा हो सकती है साथ ही कुछ गरज और बिजली भी गिर सकती है हिमाचल प्रदेश, पंजाब, बिहार, हरियाना, चंडिगर और उत्राखंड में ओला व्रिष्टी भी हो सकती है मौसम विभाग के अनुसार अरुनाचल प्रदेश में भारी बारिश और बर्थ बारी हो सकती है असम और मिघाले में भी एक अप्रेल को भारी बारिश हो सकती है नागा लेंड, मनिपुर, मिजोरम, त्रिपूरा में दो अप्रेल को भारी बारिश हो सकती है वहीं बिहार, दिल्ली और पंजाब में 3 अप्रेल को बारिश हो सकती है दिल्ली में तापमान 40 के आसपास पहुचने की संभावना है और यहां गर्मी लगतार बढ़ती हुई नजर आ रही है आईमडी के अनुसार, बिहार में अगले कुछ दिनों तक गर्म और आधर मौसम रहने की संभावना है तापमान 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुच जाएगा सुस्क मौसम और टेज धूप के कारण आंतरिक ओडीशा में भी तापमान में ब्रिधी देखी जा सकती है मौसम विभाग ने अप्रेल और मई में समान से अधिक तापमान और लू चलने की चिताबनी दी है खास कर मध्य और उत्तरपश्चिमी भारत में आईमडी ने अगले दो दिन से तीन महीनों के लिए असामान ने तापमान की भविश्वानी की है स्काई मेट विदर के अनुसार अगले 24 घंटों के दोरान पश्चेमी हिमाल्य से हलकी और मध्यम बारिश और बर्वारी के साथ कुछ स्थानों पर भी भारी बारिश हो सकती है और उसके बाद त्रिविता और फैलाव में कमी आ सकती है उत्री पंजाब, हरियाना, मध्य प्रदेश, बिहार, छत्तिसगर, विदर्व और केरला में बारिश और आंधी संभव है मध्य प्रदेश, बिधब, उत्री, आंत्री कर्नाटक, राया, सीमा और तेलंगाना के अलग-अलग इलाकों में लू की स्थिती संभव है पश्यमी, मध्य प्रदेश, गुजराच, छेत्र, मध्य महरास्ट और मारट वारा के अलग-अलग हिस्सों में गर्म राक की स्थिती हो सकती है बिरो रिपोर्ट, निउस प्यार लाइफ पटना